और बात इंदौर की करते हैं क्योंकि देश के सबसे स्वच्छ शहर इंदौर के नाम एक और कीर्तिमान आ गया है। Eat Right Challenge प्रतियोगिता में देश में पहला स्थान हासिल किया है। तो एफएसएसआई की इस रैंक में देश के 188 शहरों के बीच ये प्रतियोगिता कराई थी। टॉप टेन में मध्य प्रदेश के चार शहर हैं। Bhopal को तीसरा, उज्जैन को पांचवा, जबलपुर को सातवां स्थान हासिल हुआ है। तो सेंट्रल ने ईट राइट इंडिया नाम से राष्ट्रीय आंदोलन शुरू किया। सुरक्षित, स्वस्थ और सतत भोजन सुनिश्चित के लिए आंदोलन देश की स्मार्ट सिटीज के बीच आयोजित किया गया ये प्रतियोगिता। इस प्रतियोगिता के विजेताओं को सात जून को सम्मानित किया जाएगा। तो ministry of health and family welfare इसका सम्मान करेगा। और ज्यादा बातचीत के लिए हमारे विशेष संवाददाता पीयूष पारे सीधे हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे हम बातचीत करते हैं। पीयूष, खाने पीने के मामले में इंदौर हमेशा से आगे रहा है, सफाई के मामले में आगे रहा है। बात कोरोना काल में हो, जब लोगों को मदद करने की बात हो तो वो आगे रहता है। गैर निकल जाए, गैर निकलने के बाद पूरे उस गैर के बाद जो चाहे वो गुलाल हो, पानी हो, पाउच हो, बोतल हो, रोड, सड़क, गलियां, मोहल्ले, गली, चौक, चौराहे सब साफ मिलते हैं। यानी कि इंदौर ने ये ठान लिया है, प्रतियोगिता कोई सी भी हो, प्रतियोगिता कैसी भी हो, नंबर वन हमें ही आना है।
बिल्कुल विजय, जाहिर सी बात है और आपने सही कहा कि नंबर वन का तमगा अब इंदौर के साथ में इस तरह से जुड़ गया है कि हर प्रतियोगिता में कहीं ना कहीं इंदौर नंबर वन आता है। आपने देखा स्वच्छता को लेकर पांच बार लगातार नंबर वन का तमगा इंदौर हासिल कर चुका है और अब Eat Right Challenge जो कि एक महत्वपूर्ण प्रतियोगिता थी और इसका मकसद यही था कि कैसे लोगों को हाइजीनिक खाना मिले, यानी कि इंदौर खाने पीने के लिए अपनी एक अलग पहचान तो बना चुका है, लेकिन उसके साथ साथ में यहाँ पर जो शुद्ध खाना है वो कैसे लोगों को मिले, इसको लेकर एफएसएसएआई ने ये एक बड़ा जो है वो आंदोलन शुरू किया था और जो है Eat Right Challenge, इसके तहत इंदौर ने देश में पहला स्थान हासिल किया है। इसके साथ मैं आपको बता दूं कि 180 से ज़्यादा शहर इस प्रतियोगिता में शामिल थे और उन्हें पछाड़ते हुए इंदौर ने नंबर वन का स्थान हासिल कर लिया है। और सीधे हम तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं विजय, ये इंदौर की छप्पन दुकान की तस्वीरें हैं जो सीधे तौर पर दर्शक इस वक्त हमारे टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पर लोग छप्पन दुकान पर जायकों का मजा लेने के लिए पहुंच रहे हैं और लंबी कतारें आप देख सकते हैं कि इन खान पान के ठियों पर नजर आती है।
जी।
और इसी के साथ में इन्हीं लोगों की कहीं ना कहीं यहाँ पर कोशिशें थी वो रंग लाई है। और गुंजन शर्मा जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम लोग जानेंगे, चूंकि छप्पन दुकान एसोसिएशन के वे अध्यक्ष हैं। शर्मा जी, सबसे पहले ये एक बड़ा अचीवमेंट इंदौर के नाम, कैसे ये संभव हो पाया है?
सर, ये एक ज़िद है इंदौर शहर को हमेशा एक नंबर आने की, और ये इस बात का द्योतक है कि हम जिस काम को करने जाते हैं पूरे एफर्ट्स के साथ में और 100% करते हैं। उसका मीनिंग ये है कि अगर हम ईट राइट में गए हैं तो हमने पूरी ताकत के साथ में काम किया है, प्रशासन ने पूरी ताकत के साथ में अपना काम किया है कि मुस्तैदी, अवेयरनेस और हाइजीन के ऊपर ध्यान रखते हुए हम उस जगह तक पहुँचे जहां पर हिंदुस्तान का ये पहला शहर हुआ जिसने Eat Right Challenge को पूरा किया। Eat Right Challenge में सैम्पलिंग करना, मेले लगाना, हाइजीन रेटिंग देना, भोग का लाइसेंस होना, सराफा चौपाटी को उसमें क्लीन स्ट्रीट फूड होना और छप्पन दुकान का क्लीन स्ट्रीट फूड का रिनोवेशन होना, तो ये सब पॉइंट होते हुए हम लोग Eat Right Challenge तक पहुंच पाए हैं। और हम धन्यवाद अदा करते हैं प्रशासन का जिसने इस मुस्तैदी के साथ में इंदौर के साथ में काम किया कि हम आज उस तमगे को हासिल कर पाए।
विजय, वाकई में ये कुल मिलाकर तमाम इंदौर के लोगों का प्रयास है और आप तस्वीरों में भी देख रहे हैं कि यहाँ पर जिस तरीके से छप्पन दुकान पर तमाम लोग खाने पीने के लिए पहुँच रहे हैं और उसके साथ में जो हाइजेनिक खाना है वो कैसे इन लोगों को मिले उसकी कोशिश भी इस अभियान के तहत की गई और उस अभियान का असर रहा कि इंदौर एक बार फिर से नंबर वन का स्थान हासिल कर पाया है। तो ये एक बड़ा चैलेंज था और जिस तरीके से आपने कहा कि हर प्रतियोगिता हो उसे इंदौर चैलेंज के रूप में लेती है और इंदौर की पब्लिक उस चैलेंज को कहीं ना कहीं यहाँ पर पूरा भी करती है और उसी के बीच में एक बार फिर से जो है वो Eat Right Challenge में इंदौर ने पूरे देश भर में अपने जो है वो झंडे गाड़े हैं और एक और नया कीर्तिमान अपने नाम किया है। जी विजय।